दो मार्च को तिनसुकिया शहर के 14 नंबर वार्ट बढ़ पतार दास पाड़ा में एक सथतर वर्षिया ब्रिद्धा को मौत के घाट उतार कर दूसरी ब्रिद्धा को घायल करने वाली घरेलू नौकरानी माया कालिंदी को आज तिनसुकिया सदर पुलिस द्वारा तिनसुकि नितुल दास के नेतृत्व में माया कालिंदी को गिरफतार किया गया है। श्री चेतिया के अनुसार माया ने अपना गुनाह कबूल किया है। उलेखनिया है कि दो मार्च को तिनसुकिया सदर थाना के अंतर 14 नंबर वार्ट बोर पतार स्तित दास पाड़ा में दिन्धार जहां एक ब्रिद्ध महिला की हत्या कर दी गई थी, वही दूसरी ब्रिद्ध महिला को बुरी तरह घायल कर दिया गया था। ब्रितका की पहचान स्वर्गिय प्रिती भूशन चौदरी की सतहतर वर्षिया पतनी नमिता चौदरी के रूप में हुई थी, वही घायल महिला क पहचान 66 वर्षिया सुमिता भट्टाचार्य के रूप में हुई हती। रिष्टे में दोनों बहने हैं। स्थानिय लोगों के अनुसार दिनों बृद्धा घर में अकेले रहती थी। घायल सुमिता भट्टाचार्य के अनुसार इस कांध को घरेलू काम करने वाली माया नाम महिला ने अंजाम दिया था घर के एक कम्रे में नमिता चौदरी की लाश रक्त कुंड में डूबी पड़ी थी उनके गले एवं चेहरे पर धारदार हथियार से वोग किये गए थे महिला नाम है माया कलिंदी आथा इस दूसर मोया खबो तेके टा कम कर बॉन करा मुहिला है सही अगटले बज़रे ब्रेक हो इश इले आज गए थेकले अंज़ा अगया ने वा टो दूस दिन्बा अहाज़ँा करी अशे काम करा मुहिला है सही थे थे दाहर आलाश चेहरे ने पर थेखे ते उन्मात प्राई हो यह सिंदे सिंदे केने अगतार खीनी आई।